नमस्कार, स्वागत है आपका The News में और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त देख सकते हैं आज जो है हमारे तमाम सहयोगी हमारे साथ बैठे हुए हैं, जिसमें से अंजलि है, शिप्रा है और हमारे जो वरिष्ठ पत्रकार हैं अजय जी, वो भी बैठे हुए हैं। लेकिन हम लोग एक साथ आज इसलिए आए हैं क्योंकि आपको पता है कि पांच राज्यों में विधानसभा के चुनाव हुए हैं और आज जो दिन है वो Exit Poll का दिन है। जी हाँ, The News की टीम भी बाकायदा आपके सामने हाजिर हो गई है जो पांच राज्यों का Exit Poll है उसे लेकर के। लेकिन इन सब के बीच में जो काफी ज्यादा कांटे की लड़ाई वाली सीट मानी जा रही है, लड़ाई वाला जो राज्य माने जा रहा है, हम उसकी चर्चा करेंगे क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ पर BJP हो या फिर Congress हो, पूरी तरीके से इन लोगों ने चुनावी क्षेत्रों में प्रचार का एक मौका भी नहीं छोड़ा। यहाँ पर प्रधानमंत्री Modi से लेकर के Rahul Gandhi, ये तमाम ऐसे नेता रहे जिन्होंने न सिर्फ राजनीतिक तरीके से एक दूसरे पर वार पलटवार किया, बल्कि व्यक्तिगत तरीके से भी यहाँ पर जो भाषणों का सिलसिला रहा वो भी इस प्रचार के दौरान देखने को मिला। यहाँ पर जहां अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें, राजस्थान की बात करें या फिर छत्तीसगढ़ की बात करें, ये तीनों राज्य जो है इस समय काफी ज्यादा चर्चाओं का विषय रहा है और BJP हो या Congress हो, अपनी अपनी जीत का दावा कर रही है। तो इस वक्त मेरे साथ हमारी जो सहयोगी है वो मौजूद है, हम इनसे भी पहले विस्तार से चर्चा करेंगे कि आखिर जो हमारा The News का Exit Poll है वो क्या कहता है इन राज्यों के चुनावों को लेकर के। तो अंजलि बताइए, आप क्या कहेंगी?
तो देखिए रानी, जैसा कि आप कह रही हैं कि कांटे की टक्कर है, तो इसीलिए सबसे पहले जो है छत्तीसगढ़ की बात कर लेते हैं, क्योंकि छत्तीसगढ़ में अगर आप देखेंगे तो ये पेच फंसा हुआ है। छत्तीसगढ़ में जो है नेक टू नेक कंपटीशन बताया जा रहा है। भूपेश बघेल जो है वो महादेव बेटिंग ऐप के मामले की वजह से थोड़ा अगर आप कहेंगे कि पीछे चल रहे हैं, लेकिन अभी भी जो आंकड़ा है जिस तरीके से 90 सीटों पर जो अभी हमारा जो Exit Poll है जो हम दे रहे हैं, उस Exit Poll के अनुसार अगर देखें तो हमने BJP को 45 से 50 सीटें दी हुई है और Congress को हमने 35 से 42 सीटों का आंकड़ा दिया है। तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो नेक टू नेक कंपटीशन है और अगर आप कहेंगे कि 3-4 सीटें जो है ऊपर नीचे हो सकती है, तो कहीं ना कहीं BJP आगे जो चल रही है, इसके लिए एक बहुत बड़ा मुद्दा मुझे लगता है कि महादेव बेटिंग ऐप से जुड़ा था, जिसे लेकर प्रधानमंत्री Narendra Modi से लेकर जितने भी BJP के स्टार प्रचारक थे उन्होंने इन मामलों को लेकर जो है घेरा है। तो छत्तीसगढ़ की बात करें तो मध्य प्रदेश की भी बात करनी जरूरी होती है। तो ऐसे में मध्य प्रदेश को लेकर जो आंकलन है वो शिप्रा ने किया है। तो मैं शिप्रा से जानना चाहूंगी कि शिप्रा, आपने जो Exit Poll बनाया है तो आपके अनुसार मध्य प्रदेश में जो है वो कैसा माहौल देखने के लिए मिल रहा है आपके हिसाब से, BJP या Congress?
तो बात अगर मध्य प्रदेश की की जाए तो हमने देखा कि किस तरीके से वहां पर शिवराज सिंह चौहान, जिन्हें मामा वहां पर लोग बोलते हैं, और खासतौर पर महिला वोटर्स जो थी वो दरअसल उनके हक में ज़्यादा नजर आई, क्योंकि लाडली बहना जो योजना उन्होंने चलाई उसका बेहद असर जो है वो मध्य प्रदेश में देखने को मिला। और यही वजह है कि जो Congress पार्टी ने वहां पर चुनाव प्रचार किया, चाहे फिर वो आ, हमने देखा कि अब BJP चूंकि हिंदुत्व के एजेंडे पर आगे बढ़ रही थी तो Congress ने भी उसे आ, कहीं ना कहीं अपनाने की कोशिश की, वो भी पूजा अर्चना करते नजर आए। कमलनाथ हो, दिग्विजय सिंह हो या फिर प्रियंका गांधी वाड्रा हो, चुनावी रैलियां खूब की गई। लेकिन हमने ये भी देखा कि किस तरीके से जो BJP का चुनाव प्रचार रहा उसका एक बहुत बड़ा असर मध्य प्रदेश में हुआ है। और बात अगर नतीजों की की जाए तो फिलहाल जो Exit Poll हमने मध्य प्रदेश को लेकर तैयार किया है, हमारा Exit Poll यही कहता है कि मध्य प्रदेश की जो 230 विधानसभा सीटें हैं उसमें से BJP जो है लगभग 130 सीटें हासिल कर रही हैं, यानी बहुमत का आंकड़ा 115 है और वो उसे पार कर रही है, सत्ता पर BJP काबिज हो रही है। Congress पार्टी को जाहिर तौर पर नुकसान वहां पर होगा, क्योंकि जिस तरीके से ज्योतिरादित्य सिंधिया पर हमला बोला गया, खासतौर पर उसका असर कहीं ना कहीं देखने को मिला। और ये तमाम चीजें हैं मध्य प्रदेश को लेकर, कई ऐसी योजनाएं हैं जो BJP ने लागू करने की बात कही है। तो आपने छत्तीसगढ़ का भी जिक्र किया, मैं छत्तीसगढ़ में भी यही कहूंगी कि जो कहीं ना कहीं BJP ने वादे किए हैं, जो घोषणाएं छत्तीसगढ़ के लिए की हैं, वो कहीं ना कहीं परिवर्तन की एक बड़ी वजह छत्तीसगढ़ में बन सकती हैं। महादेव बैटिंग ऐप है, उसमें घोटाला हुआ, उसे उजागर किया गया, कार्रवाई हुई, लेकिन घोषणाएं जो BJP की रही हैं महिलाओं के लिए हो, किसानों के लिए हो, वो एक बड़ी वजह जरूर रही है। तो मध्य प्रदेश की हमने बात की और उसके बाद एक और बेहद महत्वपूर्ण राज्य जिस पर सबकी निगाहें टिकी हैं, राजस्थान। चूंकि राजस्थान में जो जंग है वो काफी ज्यादा कहीं ना कहीं दिलचस्प मानी जा रही है और राजस्थान के क्या चुनावी आंकड़े रहेंगे आ, मेरी सहयोगी रानी आपको बताएगी। तो रानी, आ, क्या राजस्थान के आंकड़े रहने वाले हैं?
देखिए, अगर बात हम राजस्थान की करें तो यहाँ पर ये चीज़ देखने को मिली है कि यहाँ पर कहीं ना कहीं जो राजस्थान की जनता है वो इस चीज़ में बिलीव करती है कि हर बार हम सरकार जो है वो बदलेंगे। उन्हें ये देखना होता है कि जो सरकार रही पाँच सालों तक उसने कैसा काम किया या फिर जो सरकार आएगी वो कैसा काम करेगी। तो अगर हम राजस्थान में बात करें तो जाहिर तौर पर यहाँ पर रिवाज जो है वो बदलता रहता है और राजस्थान में इस बार मुद्दे भी बहुत बड़े मुद्दे रहे हैं, फिर चाहे वो युवाओं से जुड़ा मुद्दा पेपर लीक हो या फिर जिस तरीके से Congress के तमाम नेता रहे, कैसे लॉकर्स में से सोने का जो बहुत बड़ा जखीरा मिला, ये भी कहीं ना कहीं एक बड़ा मामला रहा। इसी के साथ ही अगर बात हम तुष्टिकरण की राजनीति की करें कि कैसे रामनवमी का त्यौहार हो, इन चीज़ों पर लेकर के कैसे धारा 144 लागू कर दी गई थी, तो ये तमाम चीज़ें जो है वो कहीं ना कहीं वोटर्स के लिए एक बड़ा मुद्दा रहा है। खासकर अगर हम राजस्थान में हम जब गए थे, बाकायदा हमने ग्राउंड रिपोर्टिंग करी, वहां पर हम मौजूद थे, तमाम महिलाओं से हमने बात की और वहां पर प्रियंका गांधी वाड्रा यूपी में जाकर कहती हैं कि लड़की हूं लड़ सकती हूं, लेकिन अगर हम राजस्थान की महिलाओं की बात करें तो वहां पर उनकी स्थिति बेहद खराब है। वहां पर हमने महिलाओं से बात की, उनका यही कहना है कि हमें Congress के शासनकाल में बहुत सारी ऐसी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इवन जो Congress के नेता है वो तो कहते हैं कि ये तो मर्दों का प्रदेश है। तो इस तरीके की जो चीज़ें हैं ये बहुत बड़ा असर वहाँ के वोटर्स में डाल रही है, जिसकी वजह से अगर हम यहाँ पर Exit Poll की बात करें तो राजस्थान जो है 200 विधानसभा वाली सीटें हैं, लेकिन हर बार वहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती है जिसकी वजह से 199 सीटों पर वोटिंग होती है। तो इस बार अगर हम निन्यानवे, एक सौ निन्यानवे सीटों की बात करें तो BJP के खाते में 120 से 126 सीटें जा रही हैं। वहीं Congress की बात करें तो Congress जो है इस बार बहुत ज़्यादा कम चल रही है। Congress जो है सिर्फ तिरसठ से 70 सीटों के बीच में सिमटती हुई नजर आ रही है। वहीं अदर्स का भी यहाँ पर बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि बहुत सारे यहाँ पर बागी विधायक है, नेता है जो कि अलग से अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं। तो ऐसे में अदर्स भी तीन तक जो सीट है वो कब्जा कर सकती है, यानी कि इस बार राजस्थान में BJP का राज हो सकता है, ये कहना गलत नहीं होगा। हालांकि इस बार CM फेस को लेकर के भी काफी ज्यादा तकरार देखने को मिल रही है। कुछ का कहना है कि बगल में ही हमारा उत्तर प्रदेश है जहां पर एक Yogi CM है और वहां पर बुलडोजर का शासन है, तो ऐसे में उन्हें बालक नाथ जैसा CM चाहिए जो कि तिजारा से विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं। तो ऐसे में काफी ज्यादा ये दिलचस्प लड़ाई होने वाली है। तो ऐसे में अन्य राज्य के जो फैक्टर क्या है, कौन सा फैक्टर BJP का ज़्यादा काम आया, इन तमाम मसले पर अगर बात करें तो मेरे ख्याल से हमारे वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ हैं, तो वो ज़्यादा अच्छे तरीके से बताएंगे कि BJP के मुद्दों की बात करें या Congress के मुद्दों की बात करें, कौन सा मुद्दा जो है वोटर्स पर ज़्यादा इफेक्टिव रहा।
देखिए, ऐसा है कि सबसे ज़्यादा जो रहा, सबसे ज़्यादा Modi और Yogi का दौरा ऐसा रहा जिसने इलेक्शन पे काफ़ी हद तक BJP को स्ट्रांग किया और इनकी जहाँ जहाँ रैली हुई, जहाँ जहाँ ये लोग गए, वहाँ पे मतदान बढ़ा। सबसे बड़ी बात ये रही। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ राजस्थान में क्या हुआ है कि राजस्थान में BJP ने जहाँ पे एक डेढ़ परसेंटेज से BJP हारी थी, वहाँ Modi जी की रैली हुई और वहाँ मतदान बढ़ गया। और BJP की हार की वजह थी कि 2018 में जो उनको वोट मिला था वो दो उसके पहले वाले विधानसभा से एक दो परसेंटेज कम। इस बार क्या हुआ, वो लगभग पाँच छः परसेंटेज बढ़ गया। उससे ये है कि एक तो सबसे मेन फैक्टर रहा Modi Yogi की रैली, दूसरी बात होता है जातिगत समीकरण। इस बार BJP ने राजना, राजस्थान में जातिगत समीकरण इतना दुरुस्त किया, ये हर जगह बहुत ज़्यादा फैक्टर होता है, मध्य प्रदेश में भी किया और छत्तीसगढ़ में ये कर ले गए लास्ट में। और ये वास्तव में तेलंगाना में बहुत बुरी तरह पिछड़ रहे थे, वहाँ पर भी ये मजबूत कर गए। उसकी वजह इन्होंने जातिगत समय, मैं आपको बता रहा हूँ, आप देख लीजिएगा छत्तीसगढ़ के बस्तर में आज तक BJP नहीं जीती और कभी Congress को लीड नहीं दी। नोट कर लीजिए, वहाँ की 10 सीटों में से BJP 6 सीटें पहली बार इतिहास में जीत के आ रही है। अगर Congress वहाँ पे हारती है और जगह भी बस्तर के लोग आसपास रहते हैं तो लगभग ये 19-20 सीटों पे असर होगा। यही वजह है कि आपको बता रहे हैं BJP स्ट्रांग पोजीशन में हो गई, जिसकी ये पोजीशन महसूस की जा रही थी कि वो छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में हार जाएंगे, बहुत ज़्यादा पीछे होंगे। और ये अंदाज़ लगाया जा रहा था कि 10 सीटें छत्तीसगढ़, आज हम आपको बतला रहा हूँ कि वहाँ पर निश्चित तौर पे BJP की 35 सीट के आसपास होगी, इससे कम नहीं हो सकती, ज़्यादा भी हो सकती है। और वोट आप परसेंटेज आप नोट कर लीजिए, BJP 41 परसेंटेज वोट छत्तीसगढ़ में निश्चित पाएगा। अब आप देखिए राजस्थान में BJP ने कितनी टेक्निकल लड़ाई लड़ी है। वहाँ क्या किया गहलोत ने, क्या किया, BJP के जो वोटर थे उसमें बड़ी स्कीम से पहले से कटवा दिए, अपने वोटर बढ़ा लिए, वोटर में उन्होंने नए लड़के बढ़ाए। नया लड़का वहाँ पे जो जन्मजात था वो गहलोत का विरोधी है, इतना Congress करें। उनका कहना था पेपर, पेपर लीक मामले पे इन्होंने हमारे पैरों में कुल्हाड़ी मार दी। हर वहाँ का नया लड़का जो था उसने, आप समझ ले, उसका इन्होंने वोट तो बढ़ाया और वो वोट जब मतदान करने गया तो उसने गहलोत के अगेंस्ट बढ़ा। ये भी चीज़ BJP के प्लस में गई। चौथी आपको बात बता रहे हैं, वहाँ पे गुजर जो था कि टोटल गुजर 2018 में इनके खिलाफ था। इस वो दसों की दसों सीटें उन्होंने जीती थी और जहाँ गुजर था उन्होंने 20 सीटें। इस बार टोटल गुजर खुल करके BJP के साथ गया। क्षत्रिय इनसे नाराज़ था और तो उसकी वजह ये थी कि इन्होंने पद्मावती फिल्म कई उसमें क्षत्रियों का विरोध किया था, कई को अरेस्ट किया, मगर इन्होंने महाराणा के वंशज को लाए, टिकट दिया, सम्मान दिया और राजस्थान का इतिहास इन्होंने सबको प्रचारित किया कि जो ये पूरा राजस्थान, पूरा भोपाल, इंदौर पाकिस्तान में जा रहा था, मेवाड़ के और राजस्थान के राजाओं आमेर वगैरह ने इन्होंने किसी तरह इसको बचाया। उस चीज़ को लोगों को अब मालूम हुआ, अब मालूम हुआ कि अकबर की एक बहन महाराणा प्रताप के यहाँ ब्याही थी। तमाम चीज़ें ऐसी इन लोगों ने की जो इतिहास की सच आई, उसको देख करके राजस्थानियों का स्वाभिमान जागा महाराणा, और पूरा पूरा क्षत्रिय आपको बता रहे हैं कि इनके साथ गया। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ वहाँ क्या पोजीशन हुई। मारवाड़ में जो पोजीशन है वहाँ पे BJP निश्चित तौर पे मारवाड़ में लगभग छप्पन में चौंतीस सीटें कम से कम जीत के आएगी, कम से कम चौंतीस सीटें मारवाड़ में। वहाँ मारवाड़ी यही कह रहा कि नहीं, हाँ, कुछ भी हो, राजस्थान का मारवाड़ का आदमी पूरे देश में है, मगर राजस्थान में उसको सुविधा नहीं मिली। सबसे ज़्यादा अगर किसी ने पर काटे, हाथ काटे, उंगलियां काटी मारवाड़ियों की, तो गहलोत ने। गहलोत ने अपने यहाँ कोई भी इंडस्ट्री नहीं डेवलप की, किसी बड़े इंडस्ट्रिस्ट को बुलाया नहीं, सम्मान नहीं दिया। ये चीज़ उनको मारवाड़ियों को, इसलिए पूरे देश का मारवाड़ इनके साथ था। दूसरी आपको एक चीज़ और क्लियर कर दूं, जो कोटा कोटा और टोंक सीट है राजस्थान के क्षेत्र, वहाँ पे Congress एक तरफा जाती थी, वहाँ का मुस्लिम वगैरह। इस बार स्थिति जस्ट पलटी हुई है, तेरह सीटें BJP को जीतेगी और Congress वहाँ पे ग्यारह सीटें। और छत्तीसगढ़ में आपको मैं एक बात और बतला दूं कि छत्तीसगढ़ में ये आप नोट कर लीजिए, किसी भी सूरत में, किसी भी हालत में भूपेश बघेल छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर नहीं बनेंगे, नहीं बनेंगे, नहीं बनेंगे, नोट कर लीजिए। राजस्थान में किसी भी सूरत में गहलोत चीफ मिनिस्टर नहीं बनेंगे। राज मणिपुर में, मणिपुर में Congress का चीफ मिनिस्टर, मैं सॉरी, रहा मिजोरम में, मिजोरम में Congress की सरकार नहीं बने, Congress के पास इस मादे का कोई लीडर नहीं है। दूसरी तेलंगाना में भी Congress की सरकार नहीं बनेगी, Congress का कोई लीडर नहीं। हाँ, मगर ये ज़रूर है कि आप ये नोट कर लीजिए, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में सरकार निश्चित तौर पे BJP की होगी, ये नोट कर लीजिए। परिणाम हो सकते हैं कि ऊपर नीचे हो, मगर आपको बता रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल नहीं होंगे, ये निश्चित आप समझ लीजिए। टी एस सिंहदेव या तमाम लोग हो सकता BJP के साथ हो या कोई सम्मिश्रण हो, और वहाँ पर भी बीआरएस में, में उसमें भी बीआरएस समर्थित सरकार होगी। ये हो सकता है कंबाइंड गवर्नमेंट हो, मगर Congress की कहीं कंबाइंड गवर्नमेंट नहीं होगी। जो गहलोत साहब कह रहे हैं पांचों राज्यों में, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना है, क्योंकि धर्म युद्ध गहलोत हार गए हैं।
तो जैसा कि वरिष्ठ पत्रकार अजय जी से हमने उनकी राय जानी तो उन्होंने हर मुद्दे पर अपनी राय रखी, लेकिन एक चीज़ जो उन्होंने कही वो ये कि BJP की रणनीति शुरू से ही यही थी कि उन सीटों पर फोकस किया जाए हर राज्य में जहां पर पिछली बार BJP हार गई थी, और कहीं ना कहीं उन सीटों पर फोकस किया गया है। नए चेहरे या तो उतारे गए हैं या फिर कुछ ऐसे चेहरे भी हैं जिन पर भरोसा जताया गया है और एक बार फिर से टिकट दिया गया है। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं देखने को मिली है और जिसका असर इन चुनावों में, नतीजों में भी देखने को मिलेगा। और यही वजह है कि BJP जो है वो मध्य प्रदेश में अगर बात की, की जाए तो कहीं ना कहीं बढ़त में नजर आ रही है और चुनाव नतीजों में BJP जीतेगी ऐसा अनुमान हमारे Exit Poll में हमने जताया है। आ, लेकिन मुद्दों का उन्होंने बात की, तो मुद्दे जाहिर तौर पर BJP ने अपने घोषणा पत्र में रेवड़ी नहीं बांटी जो विपक्ष ने बांटी, क्योंकि विपक्ष का जो फोकस था वो सिर्फ रेवड़ियों पर था और साथ ही किस तरीके से गाली गलौज करना है, किस तरीके से भाषाओं का इस्तेमाल करना है, इसका ख्याल नहीं रखा गया, इसका भी खामियाजा। पनौती शब्द का ही जिक्र कर लीजिए तो पनौती का असर कहीं ना कहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि पीएम Modi के लिए इस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल और जाहिर तौर पर इन शब्दों का इस्तेमाल किया गया है तो इसका असर जरूर इन नतीजों में देखने को मिलेगा, चाहे बात छत्तीसगढ़ की कर ली जाए, मध्य प्रदेश की या फिर राजस्थान की। क्या कहेंगे अंजलि, क्या लगता है कि छत्तीसगढ़ में चूंकि बहुत कांटे का मुकाबला है और कांटे के इस मुकाबले में जीत क्या एक बार फिर से BJP जो है छत्तीसगढ़ की सत्ता पर काबिज होगी? क्योंकि ऐसा शुरुआत में अनुमान नहीं था छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ में ऐसा लग रहा था कि Congress एक बार फिर से, लेकिन BJP ने ऐसा लगता है कि काफी अच्छा परफॉर्म वहां पर किया है।
और देखिए शिप्रा, ये बात तो है, लेकिन छत्तीसगढ़ में जो है कांटे का मुकाबला जो है वो तो देखने के लिए मिलेगा स्पष्ट तौर पर, लेकिन Congress के साथ एक अगर आप देखेंगे एक बड़ी अगर आप कमी देखेंगे, जहां पर सरकार में सत्ता में Congress है वहां पर भी, और जहां पर सत्ता में आना चाहती है वहां पर भी Congress अपने फैसलों को लेकर क्लियर नहीं रहती है। जहां जहां भी वो सत्ता में थी या है वहां पर मुख्यमंत्री की सीट को लेकर तकरार दरार हमेशा से जो है देखने के लिए मिलती है। आज कर्नाटक में इनकी सरकार है, कर्नाटक पर भी मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर मार है। अब छत्तीसगढ़ में इनका मुख्यमंत्री है भूपेश बघेल, अब यहाँ पर भी टी एस सिंहदेव जैसे नेता हैं जो कि चीजें कह रही हैं, अब इनके भी और नेता हैं जो अपनी दावेदारी यहाँ पर कर रही हैं। तो कहीं ना कहीं अगर आप थोड़े अगर पहले मतलब थोड़े पास्ट की अगर बात कर लेते हैं, अगर आप बड़ा एक एग्जाम्पल देखिए, पंजाब में ही अपनी सत्ता से इन्हें हाथ धोना पड़ा, इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण था आंतरिक कला। नवजोत सिंह सिद्धू, चरणजीत सिंह जो चन्नी को पसंद नहीं करते थे, ये आपसी कला थी। और जब लोगों ने वोट डाला तो यही कहा था कि ये खुद के घर की परेशानी नहीं सॉल्व कर पा रहे तो हमारी परेशानी क्या सॉल्व करेंगे। अब सेम चीज अगर आप देखेंगे, ये हर जगह हर राज्य में जहां पर भी Congress सत्ता में है, हर जगह ये पेच मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर फंसता नजर आ रहा है। अब राजस्थान की भी बात जैसे कि रानी ने भी कही, तो राजस्थान में भी देखिए कि एक सीट पर गहलोत और पायलट का मुद्दा भी अटका पड़ा है।
और वो Congress को डुबाएगा।
यहाँ पर भी जो है अलग अलग लोग हैं जो अलग अलग तरीके से समर्थन कर रहे हैं, वो नहीं चाहते गहलोत आए, ये नहीं चाहते पायलट आए। तो ये हर जगह ही जो है, छत्तीसगढ़ देख लीजिए, राजस्थान देख लीजिए, कर्नाटक देख लीजिए, पूर्व में पंजाब देख लीजिए, तो Congress की एक नाकामी कहिए, फैसले लेने में अगर आप कहीं कमजोरी कहिए, या यूं कहिए कि अपने ही लोगों के, मतलब एक Congress के अंदर कई Congress है, एक Congress के अंदर एक विचारधारा की ये बात करते हैं और कहते हैं कि नेहरू की विचारधारा जो लेकर हम चल रहे हैं, आगे चल रहे हैं, लेकिन एक Congress के अंदर भिन्न भिन्न प्रकार की विचारधारा है और भिन्न भिन्न प्रकार के लीडर की विचारधारा के साथ ये आगे चलने का प्रयास जो है करते नजर आते हैं, जो इनकी ग्राउंड को मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा कमजोर कर देती है या फिर झकझोर कर रख देती है। और जैसा कि अगर मैं पायलट का जिक्र कर रही हूँ तो मैं रानी से जानना चाहूंगी कि रानी, जैसा कि आपने Exit Poll भी बनाया, आपने राजस्थान में BJP को बढ़त भी दी है, तो कहीं ना कहीं जब मैं भी राजस्थान की जो है कई सारी खबरें जब हमने की तो हमने देखा कि कई सारे विशेषज्ञ हैं जिनका मानना है कि राजस्थान में Congress की हार की बड़ी वजह जो है ये अशोक गहलोत और पायलट के बीच का ये जो फूट है, ये एक बड़ा कारण होगा अगर ये राजस्थान में हारते हैं तो। क्या कहेंगी आप?
बिल्कुल, जैसे कि ये हमेशा से ही Congress का एक बड़ा मसला रहा है कि जब ये चुनाव लड़ते हैं तो इनके पास पहले तो CM का चेहरा नहीं होता। अगर CM का चेहरा होता भी है तो दो ऐसे लोग होते हैं जिसकी वजह से पूरी तरीके से उस राज्य में Congress जो है, एक पार्टी जो है वो दो गुटों में बढ़ जाती है। ठीक यही असर राजस्थान के चुनावों में भी देखने को मिला। ये महज चुनाव का मुद्दा नहीं था, जब टिकट बंटवारा भी हो रहा था तब भी ये चीज़ें देखने को मिल रही थी। पायलट का गुट ये चाहता था, उनके नेता ये चाहते थे कि अशोक गहलोत के गुट के जो नेता है उनका टिकट कट जाए और इनके गुट को मिल जाए, और सेम यही चीज़ जो है वो अशोक गहलोत गुट के जो नेता थे वो चाहते थे कि पायलट गुट के नेताओं का टिकट कट के इन्हें मिल जाए। तो कहीं ना कहीं ये पूरी चीज़ें रही है और जो जनता है उनका भी ये मानना है कि पाँच सालों तक Congress ने यहाँ पर शासन किया, लेकिन उन्होंने जनता के मुद्दों को ध्यान में नहीं रखा, क्योंकि उन्हें तो आपसी अपनी कुर्सी की लड़ाई से ही फुर्सत नहीं थी, तो वो जनता का मसला क्या सुलझाएंगे। और साथ ही अगर हम BJP का जो एक मेन फैक्टर रहा है हर चुनावों में, वो है हिंदुत्व का एजेंडा। अगर हम इसकी बात करें तो जाहिर तौर पर शिप्रा ने जैसे बताया कि BJP की ये चीज़ें रही है कि वो रेवड़ी नहीं बांटती है, चीज़ों को करके दिखाती है। तो जैसे कि हमेशा से कहा गया था राम मंदिर का मसला, तो आज उत्तर प्रदेश के अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि का निर्माण हो रहा है। 22 जनवरी को बाकायदा प्राण प्रतिष्ठा हो जाएगी और कहीं ना कहीं ये मुद्दा भी राजस्थान की जनता को खूब भाया। उनका कहना है कि हमें तो एक ऐसी सरकार चाहिए जो कि हिंदुत्व को लेकर के खुल करके बातें कहे। और आपको याद होगा कि जब हेमंता विश्व शर्मा गए थे तो उन्होंने बाकायदा ये बातें कही थी कि अगर मैं हिंदुत्व के मसले पर भारत में नहीं बोलूंगा तो क्या बाबर और अकबर के बारे में बोलूंगा। तो ये लोगों को पसंद आती है कि कम से कम देश में एक पार्टी तो है जो एक मुद्दे को लेकर के ठीक से खुल करके अपनी बात रखती है, तुष्टिकरण की राजनीति तो नहीं अपनाती अपनी वोट बैंक को बढ़ाने के लिए। इसी के साथ ही हम धारा 370 की बात करें तो ये चीज़ें भी लोगों ने देखी है कि कैसे BJP ने सिर्फ वादे नहीं किए हैं बल्कि इन वादों को पूरा किया है। तो कहीं ना कहीं अब जो Congress अपनी सात गारंटी लेकर के राजस्थान में आई, चाहती तो ये गारंटी वो पाँच साल में दे सकती थी। बाकायदा पाँच सालों तक Congress की सरकार वहां पर रही, अशोक गहलोत CM रहे, कई दफा देखने को मिला, लेकिन वो जो है बस कुर्सी की लड़ाई में उलझे रहे, बार बार वो Delhi आने में उलझे रहे। उनके बेटे को भी बाकायदा वैभव गहलोत को ईडी का समन जारी हुआ था, उसमें वो उलझे रहे। लेकिन जैसे ही चुनाव को छह महीने बाकी थे, मुश्किल से अगर हम कहें तो छह महीने भी नहीं थे, और ये अचानक से अपनी सात गारंटी जो है वो लेकर के आते हैं कि कैसे हम महिलाओं को मोबाइल फ़ोन्स देंगे, टैबलेट्स देंगे, तमाम योजनाएं लेकर के आते हैं। मेरे ख्याल से जनता का इस पर कोई असर बनता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है और कहीं ना कहीं जो सात गारंटी है वो अशोक गहलोत का काम तो फिलहाल राजस्थान में बनता हुआ दिखाई दे ऐसा संभव नहीं लग रहा है। तो फिलहाल जिस तरीके से Exit Poll रहे हो या फिर जो मेन फैक्टर रहे हो, तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से उत्तर प्रदेश के CM Yogi ने बाकायदा रैलियां की, ये भी एक महत्वपूर्ण चीज़ें रही है कि जो खुल करके वो भाषण करते हैं और जिस तरीके से उत्तर प्रदेश की उन्होंने छवि बिल्कुल बदल के रख दी है। जो उत्तर प्रदेश कभी माफियाओं के नाम से जाना जाता था, कभी उसे दंगों वाला प्रदेश कहा जाता था, तो आज उसे बाबा बुलडोजर का प्रदेश कहा जाता है, आज उसे उत्तम प्रदेश कहा जाता है। तो ये तमाम चीज़ें हैं जो कि BJP के अलग-अलग मुख्यमंत्रियों ने अपने राज्यों में की है, जिसकी वजह से जनता जो है काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुई है। तो अगर हम देखें तो Exit Poll पे तो हमने चर्चा की, साथ ही फैक्टर्स पर भी हमने चर्चा की, और अगर हम CM की रेस को लेकर के बातें करें तो राजस्थान में कहीं ना कहीं ये चीज़ें जो है काफ़ी ज़्यादा फंसी हुई नज़र आ रही है, क्योंकि बहुत सारे वहाँ पर नाम चल रहे हों, फिर चाहे वो पूर्व मुख्यमंत्री हम वसुंधरा राजे की करें, दिया कुमारी की बात करें या फिर बाबा बालकनाथ की बात करें, क्योंकि वो भी इस वक्त CM की रेस में काफ़ी ज़्यादा आगे चल रहे हैं और उनका जो छवि है हिंदुत्व वाला वो कहीं ना कहीं उनको इस CM की रेस में रखता है। और गजेंद्र सिंह शेखावत को भी लोग देख रहे हैं, राजेंद्र राठौड़ को भी देख रहे हैं। तो मैं आप तीनों से एक एक करके जानना चाहूंगी कि आपके हिसाब से राजस्थान की जनता जो है किसे अपना CM बनाएगी या फिर BJP की ओर से कौन आ, मौका देगा किसको?
तो जैसा कि आ, हमारी सहयोगी रानी ने अभी मुख्यमंत्री के चेहरे की बात की है और उससे पहले आ, जो है गारंटी की वो बात कर रही थी, तो मैं आ, एक चीज़ कहना चाहूँगी। मैंने बहुत सारी खबरें की, राजस्थान हो, Congress से रिलेटेड हो, BJP से रिलेटेड हो, सारी चीज़ें हैं, लेकिन सबसे जो एक अहम चीज़ जो मुझे देखने के लिए मिली है, जो मतलब मेरा पर्सपेक्टिव है अगर गारंटी की बात करें तो, एक पार्टी जो बहुत देश की सबसे पुरानी पार्टी है, जिसके पास काफ़ी लंबा समय था, एक काफ़ी अगर आप कहेंगे सुनहरे वक्त थे जब देश उभर रहा था, चीज़ें हो रही थी और काफ़ी कुछ किया जा सकता था, और उस वक्त लोगों को गारंटी नहीं डेवलपमेंट की ज़रूरत थी। मुझे लगता है गारंटी तो डेवलप हो जाने के बाद आज आप गारंटी देंगे आपने ये कर दिया वो कर दिया, आप ये चेंज कर देंगे, लेकिन जब आपके पास था काम करने का वक्त तो उस वक्त आपने काम नहीं किया, आपने भ्रष्टाचार किए, घोटाले किए, जो आज के वक्त में वो उसके खुलासे हो रहे हैं। और जिस पार्टी के नेताओं के मुख्यमंत्री की कुर्सी की गारंटी नहीं है, जिनकी बातों की गारंटी नहीं है, उनकी गारंटी की लोग क्या गारंटी लेंगे? तो लोग भी जो है अब समझ चुके हैं कि Congress जितनी अंदर से खोखली है, जितने इनके आप कह सकते हैं अंदर में फूट की खबरें आती है, इनके वादे भी उतने ही खोखले हैं।
तो जनता सिर्फ वहां जाती है सुनने के लिए और फिर जब वापस आती है, और कई सारे ऐसे बुद्धिजीवी पत्रकार हैं जब वहाँ फील्ड पर रहते हैं पूछते हैं आप किसको वोट देंगे, वो मुंह पर कहते हैं कि हमने BJP को वोट दिया है, राष्ट्रवाद के लिए वोट दिया है, हमने दिया है वोट क्योंकि हमने देखा है कन्हैया लाल के साथ क्या हुआ। वो सीधा कहते हैं हमने देखा है कि क्या चीज़ें हो रही है और किस तरीके की राजनीति की जाती है, हमने देखा है कि पाँच लाख रुपए आप किसे देते हैं और बारह लाख का मुआवजा आप किस लिए दे देते हैं। तो जनता जो है वो एक भीड़ का हिस्सा, कहते हैं कि भीड़ का हिस्सा बनकर कई सारे लोग जाते हैं, लेकिन जब पलटते हैं तो उनके जुबान पर Modi का नाम आता है। तो Modi की गारंटी गारंटी जाकर कई नेता देकर आते हैं, लेकिन उन्हें पता है कि Modi ने जो काम किया, जो Modi की रैलियां थी और Modi ने जो काम किया उसका असर बहुत व्यापक तौर पर जो है देखने के लिए मिल रहा है। तो लोग उसकी वैल्यू जो है काफ़ी ज़्यादा रखते हैं कि एक जिस जो कह रहा है और एक जिसने करके दिखा दिया है, तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। और दूसरा अगर हम राजस्थान की बात करें तो BJP की तरफ से बड़ा क्लियर फैक्टर था यहाँ पर। राजस्थान में अगर आप कहेंगे कि BJP को जो बड़ी बढ़त मिल गई, इसके पीछे एक मास्टरमाइंड जो है पीएम Modi का था। क्यों था, मैं अब आपको बताती हूँ। प्रधानमंत्री ने जब बात चल रही थी कि किस तरीके से मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री ने सीधा कहा कि अपने अपने क्षेत्र में काम करिए, जिसका प्रदर्शन अपने क्षेत्र में सबसे बढ़िया होगा वो मुख्यमंत्री के रेस में सबसे आगे होगा। और बस ये एक जो बहुत बड़ा फैक्टर था कि इसने सभी नेताओं को कहा, क्योंकि मुख्यमंत्री कौन नहीं बनना चाहता है, चाहे Congress हो या BJP, मुख्यमंत्री की रेस में सबको आगे रहना है। और यहाँ पर अपने क्षेत्र में जो काम है ये करने की होड़ मची और अपने क्षेत्र में सबसे बेहतरीन प्रदर्शन करने की जो है होड़ मच गई कि मुख्यमंत्री की रेस में हम आगे रहे। और कहीं ना कहीं इसी चीज ने BJP के ग्राफ को सीधा हाई लेवल पर जो अगर आप कहेंगे कि एक बड़ी, अगर आप कहेंगे कि बढ़त जो है ये दिलाई है। तो एक तरफ Congress है जिसकी खोखली गारंटी जनता समझ रही है, और दूसरी तरफ BJP है जो काम दिखाकर वोट के लिए कह रही है कि आप काम के अनुसार वोट दीजिए, काम पर वोट दीजिए। तो इसका भी काफी ज्यादा अगर आप देखेंगे तो असर जो है ये सिर्फ राजस्थान की बात नहीं कर रहे हम, छत्तीसगढ़ की भी बात कर रहे हैं हम, और जो अन्य राज्य है जहां पर चुनाव हुए वहां पर भी, क्योंकि BJP जाके ये नहीं कह रही कि हम कर देंगे, वो जाकर वोट इस आधार पर नहीं मांग रही है कि हम आपको कल करके देंगे, वो कह रही है कि हमने यहाँ किया है और हम आपके यहाँ आएंगे तो हम करेंगे। उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश में हमने लाडली बहन योजना दिया है, आप छत्तीसगढ़ में वोट दो, हम आपके लिए भी करेंगे, सालाना जो है बारह हजार रुपए हम आपको देंगे। तो कहीं ना कहीं लोग समझ रहे हैं कि इसने यहाँ भी किया और सत्ता अगर इसको मिलेगी तो यहाँ पर भी काम किया जाएगा। तो शिप्रा, मैं आपसे जानना चाहूंगी, जिस तरीके से अगर आप देखेंगे BJP वर्सेस Congress तो चल ही रहा है इस वक्त, ये मुद्दा काफी हॉट टॉपिक बना हुआ है। और मुख्यमंत्री की जो अगर बात करें तो BJP की तरफ से तो मुझे पता है कि किस तरीके से जो है चीजें कही गई है, Congress के हिसाब से आपको क्या लगता है क्या चेहरा जो है देखने के लिए मिलेगा?
देखिए, Congress का आपने जिक्र किया और फिर वही बात राजस्थान में अगर कर ली जाए तो अशोक गहलोत और सचिन पायलट की लड़ाई, जिस तरीके से आप कह रही हैं कि Congress की तरफ से मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा, पहली बात तो हमारे Exit Poll ये बता रहे हैं कि Congress सत्ता में आने वाली ही नहीं है, तो मुख्यमंत्री का चेहरा तो छोड़ दीजिए। और बात अगर कर भी ले चेहरे की, तो मैं आपको ये बता दूं कि चेहरे को लेकर ही सारी लड़ाई है और कहीं ना कहीं इसका खामियाजा ही राजस्थान में Congress पार्टी को भुगतना पड़ रहा है। ये सचिन पायलट, जिस तरीके से एक गुट सचिन पायलट का है, एक गुट अशोक गहलोत का है और वहां पर दोनों ही गुट के अलग-अलग लोग हैं और यही वजह है कि तीन परसेंट जो गुज्जर वोट ज्यादा हुआ है उसका असर कहीं ना कहीं ये हुआ है कि BJP को वहां पर ज्यादा वोट गुज्जर ने दिए हैं और ये कहीं ना कहीं एक बड़ा फैक्टर है राजस्थान में BJP की जीत का, क्योंकि सचिन पायलट के साथ गुज्जर थे और उन्होंने इस भरोसे पर वोट दिया था दो हज़ार अठारह में कि सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, लेकिन वहां पर यह वादा नहीं निभाया गया। अशोक गहलोत ने उन्हें कोरोना कहा, उन्हें निकम्मा कहा और न जाने किन शब्दों का इस्तेमाल किया। तो पहली बात तो Congress जीत नहीं रही है और मुख्यमंत्री का चेहरा आप छोड़ दीजिए। BJP की अगर बात कर ली जाए, जैसे कि रानी ने पूछा कि कौन लगता है, अगर हमारे Exit Poll में हम BJP को वहां पर बहुमत का आंकड़ा दे रहे हैं, जिता रहे हैं, तो कई चेहरे हैं। उसमें एक और नाम जुड़ रहा है दिया कुमारी का, बाबा बालकनाथ, जो कि सामाजिक तौर पर भी कार्य करने के लिए जाने जाते हैं और उन्होंने अपने क्षेत्र में तिजारा एक हॉट सीट मानी जा रही है कि इन चुनावों में काफ़ी अहम और निर्णायक हो सकती है वो सीट। तो बाबा बालकनाथ का जिक्र लगातार हो रहा है और Yogi आदित्यनाथ से वो कंपेयर उन्हें किया जा रहा है। क्योंकि छत्तीसगढ़ में जैसा कि आपने बताया कि भूपेश बघेल हैं और टी एस देव सिंह है, तो ये Congress पार्टी ऐसा लगता है कि अंदरूनी कलह की वजह से ही एक के बाद एक तमाम राज्यों में खत्म होती नजर आ रही है। पंजाब देख लीजिए, उसके बाद उत्तराखंड में भी सत्ता गवाई, उसके बाद अब ये तीन राज्य जाहिर तौर पर काफी अहम है। आ, लेकिन आ, वरिष्ठ पत्रकार जी आ, भी हमारे साथ हैं, तो आ, क्या लगता है आपको कि आ, राजस्थान में आ, और जाहिर तौर पर मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा, इसको लेकर एक बड़ी आ, जो है आ, कहीं ना कहीं दिलचस्पी लोगों में है कि कौन होगा मुख्यमंत्री का चेहरा, तो आपको क्या लगता है?
देखिए, जो राजस्थान की स्थिति है तो मैं आपको बतला दूं कि राजस्थान में मुख्यमंत्री के चेहरे पे सबसे ज़्यादा अगर डिमांड है तो वो बाबा बालकनाथ की है। उसकी वजह यह है कि भाजपा का भी हाईकमान और भाजपा के कार्यकर्ता दूसरी बार नया वोटर इतना जुड़ा है बाबा बालकनाथ जी की वजह से कि उनकी संभावनाएं बहुत हद तक है। इसके अलावा जो मेन बात है कि राजस्थान से वसुंधरा राजे सिंधिया लगातार नहीं, उनकी एक एज हो गई और उनको कार्यकर्ता पूर्णतः उनसे संतुष्ट नहीं है। इसके पहले भी 2018 में भाजपा का ज़्यादा परिणाम ना आ पाने की वजह भी कुछ लोगों का वहाँ मानना था कि वसुंधरा राजे जी को कुछ लोग पसंद नहीं करते थे, उन्होंने काम नहीं किया था, इस कारण BJP नहीं आ पाई।
दिया कुमारी जी नई लेडीज़ हैं, जयपुर घराने की हैं और ख़ास तौर से गायत्री सिंह की फैमिली की हैं, तो उनका भी नाम है और उनकी वजह से भी उनके क्षेत्र पे लोग जीत के आ रहे हैं। धौलपुर वगैरह व तमाम जगह वसुंधरा राजे की वजह जीत के आ रहे हैं। मगर वहीं माधवराव सिंधिया की भी स्थिति पूरे देश में काफ़ी स्ट्रांग हो गई। मध्य प्रदेश में उनकी जो सगी बुआ हैं यशोधरा राजे की, उनकी स्थिति स्ट्रांग है। यशोधरा राजे जी की मध्य प्रदेश में आज भी बड़ी सम्मान है। हालांकि यशोधरा जी जो है वो कभी राजनीतिक रूप से दखल नहीं देती हैं, उनको राजनीति में कई बार चांस दिया गया मगर उन्होंने हमेशा मना करती नहीं। इधर ज्योतिरादित्य सिंधिया का चूँकि मध्य प्रदेश में और देश में उदय हो चुका, इसलिए वसुंधरा राजे जी का थोड़ा सा पॉइंट कमज़ोर होता कि एक परिवार से एक ही आदमी देश की राजनीति में, तो वसुंधरा जी को केंद्र में चांस दिया जा सकता, बहुत महत्वपूर्ण पद, और लास्ट में उसमें तैयार हो जाएंगी अगर उनके लड़के को भी कोई अच्छा पद दे दिया गया तो ये दोनों चीज़ें हो जाएंगी। वसुंधरा राजे भी मान जाएंगी, दिया कुमारी। ऐसे समय में बालकनाथ के प्रति संभावनाएं बहुत अधिक बलवती हो रही। चूँकि BJP के साथ एक माइनस बहुत बात यह है कि BJP के साथ पूरे देश में यादव वोट नहीं है। यादव वोट पूरे देश में छः परसेंटेज से लेकर के सोलह परसेंटेज तक हर राज्यों में है, जो बहुत बड़ा परसेंटेज। बिहार में BJP कभी सफल नहीं हो पाई, उसने नीतीश कुमार जैसे छोटे लीडर को चीफ मिनिस्टर बनाया, चूँकि माई समीकरण में ये डाउन हुए। अगर कभी भी कोई गृह युद्ध होगा या कोई भी स्थिति होगी तो माई समीकरण ऐसा है कि माई समीकरण से वास्तव में BJP हार जाती। BJP को पटकनी अगर कोई देता तो माई समीकरण या BJP से मुकाबला, अगर ये समीकरण टूट गया यादव समय, पूरे उसमें मैसेज जाएगा। मैं आपको बता रहा हूँ, पूरी यूपी, पूरा बिहार, पूरा कर्नाटक, याद रखिएगा कर्नाटक में भी यादव बहुत है, तमिलनाडु में भी यादव बहुत है, अन्ना यादव हैं, जय गुरुदेव यादव थे और ये रामदेव जी यादव, एक से एक बड़े यादव। मगर जो बात मुलायम और लालू को है, इनको पूरे देश का यादव नहीं मानता है, पूरे देश का यादव रामदेव जी को मानता। अगर बालकनाथ जी आ गए तो BJP के साथ एक बहुत बड़ी प्लस पॉइंट हो गए। दूसरी बात, वहाँ यूनिवर्सिटी चलाना, इतना बड़ा अन्न क्षेत्र देश का होना, और बालकनाथ की वजह से नया बोर्ड जुड़ा। तिजारा जैसी जगह पे जहाँ पे BJP के जीतने की कभी कोई संभावना नहीं थी, जहाँ मुस्लिम बाहुल क्षेत्र है, वहाँ से रिकॉर्ड वोटों से जीत करके आ रहे हैं। अलवर जैसे क्षेत्र से चार लाख वोटों से जीतना, चार लाख वोटों से लोकसभा बहुत मायने रखता। बालकनाथ की चूँकि एज कम है, बिल्कुल Yogi के तरीके, इसलिए बालकनाथ की स्ट्रांग पोजीशन लग रही है और नया मतदाता जुड़ रहा है।
तो मेरा अंदाज़ा है कि बालकनाथ की भी पोजीशन बहुत स्ट्रांग होगी इन समीकरणों। दूसरी बालकनाथ नए, ये विवादास्पद नहीं है, इस पे ये सब लोग मान जाएंगे कि वसुंधरा जी को केंद्र में दे दिया जाए उनके लड़के को, तो ये सब लोग मान जाएंगे। ये मेरा अनुमान है, व्यक्तिगत अनुमान है।
तो पांच राज्यों के Exit Poll आ चुके हैं और हमने उन Exit Poll पर चर्चा की है और मेरे साथ मेरे सहयोगी जिन्होंने ये साफ तौर पर अलग-अलग राज्यों का कहीं ना कहीं एक तरीके से विश्लेषण किया है नतीजों का कि क्या नतीजे हो सकते हैं। तो राजस्थान हो या मध्य प्रदेश हो या फिर छत्तीसगढ़ हो, जहां पर पेंच कहीं ना कहीं एक तरीके से BJP और Congress पार्टी के बीच माना जा रहा है, तो वहां पर BJP सत्ता पर काबिज होगी, ऐसा अनुमान हमने जताया है। हालांकि अभी भी 3 दिसंबर का इंतजार है, यानी नतीजे जो हैं वो 3 दिसंबर को सामने आएंगे और जाहिर तौर पर 3 दिसंबर को हम एक बार फिर से इस तरह से रूबरू होंगे, क्योंकि नतीजे काफी अहम है जानने, क्योंकि 2024 में लोकसभा चुनाव है और इन नतीजों का सीधा असर जो है वो लोकसभा चुनाव पर पड़ेगा। तो ऐसे में हमने चर्चा की है इन पांच राज्यों के Exit Poll के नतीजों पर और आपकी भी इस पर जो भी राय हो हमें Comment बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।